हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे और आज मैं अपनी बालकोनी में वीडियो बना रही हो तो गाइस मैं आज अपनी बालकोनी में वीडियो बना रही हो देखो यह मेरी बलकोनी है यह फ्लैग लगा है मेरी बलकोनी में यह देखो है यह प्लैग है हनुमान जी का और यह मेरी बलकोनी है एक्चले मेरा ग्राउंड फ्लॉर है मैं ग्राउंड फ्लॉर पर रहती हूं तो यह देख्यों तो गाइज मैंने सुचा आज बालकुनी में वीडियो बनाती हूं घर के अंदर बहुत करम है बहुत करमी लग रही आज तो गाइज मैंने अज बहुत सारी वीडियो बनाई है तो प्लेज आप लोग सारी वीडियो वाच कीजिए मेरी वीडियो से आप लोगों को काफी चीजे शीकने को मिलेगी जो लाइफ में हमें नहीं करनी चाहिए और life में गलती हर इंसान से होती है लेकिन उस गलती से हमें सबक जरूर सीखना चाहिए गलतियों को मतलब casually way में नहीं लेना चाहिए क्योंकि हर चीज लोट के आती है तो guys हर चीज लोट के आती है आज आप किसी का बुरा करोगे बुरा सोचोगे उसके लिए मतलब सडियंतर रचोगे जो भी है सब लोट के आता है और guys आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो please बताना और आप लोगों को कोई भी टेंशन हो तो please मेरे साथ जरूर शेयर करना मैं आपकी प्रॉब्लम तो दूर नहीं कर सकती लेकिन आपको समझाने की पूरी कोशिस करूँगी अगर मेरी वीडियो से किसी के लिए अच्छा होता है तो मेरे लिए इससे खुशी की बात और कोई नहीं है मैं बार-बार यही बात आप लोगों को बोलती हूं तो आप लोगों की जो भी प्रॉब्लम मैं मैं आपकी जितनी भी हल्प कर सकती हूं तो प्लीज हल्प मैं आप लोगों की जितनी भी हल्प कर सकती हूं तो मैं आप लोगों के साथ हूं और बस मैं आप लोगों से यहीं बोलना चाहूंगी कि कभी भी किसी का मजाक नहीं बनाना चाहिए जब इनसान की सिच्वेशन ठीक नहीं चल रही हो कोई भी हो हमारा दोस्त हो या दुस्मन हो और सबको अच्छी राय देनी चाहिए बस गाईज अगर मेरी वीडियो से या मेरे किसी वर्ड से किसी को कोई प्रॉब्लम होती है तो हो सकता है प्लीज आप मुझे जरूर बताइए क्योंकि मैं भी 100% तॉर्ट नहीं हो सकता है कि मेरे से भी गलती हो सकती है तो गलती हरण इंसान से हो सकती है ऐसा नहीं है हमारी बातों से अगर किसी को हट होता है तो उसके लिए सोरी बोल देना चाहिए गाइज प्लीज आप लोग कामेंट्स करके बता सकते हो और मैं कोशिस करते हूँ कि आपको इस तरह की वीडियो बनाऊं जो आप लोगों को जल्दी समझ में आए कार्टून से रिलेटेड, हसी मजाक से रिलेटेड या जैसे भी मुझे ठीक लगता है इसलिए मैं इस तरह की वीडियो बनाती हूँ कुछ आप देख रहे हूंगे कि मैं पैट से रिलेटेड यीग वीडियो बना मना के डाल रहे हूँ तो बस मेरा मोटीव यही है कि मैं किसी का अच्छा कर सकूँ अच्छे से समझा सकूँ और मेरी वीडियो से काफी लोगों को फायदा हो तो गाइस बाहर वीडियो बनाना बड़ा मुश्किल है शाम के टाइम सब लोग करते हैं यह देखो सब गो करें मेरे घर के जस्ट सामने जूला है चोटे बच्चे जूला जूल रहे हैं और देखो सामने मुझे अच्छा लगता है इस जूले पर शाम के टाइम बच्चे आ जाते न बहुत चैल पहल होती है तो मुझे न चैल पहल बहुत पसंद है मुझे अकेला रहना पसंद नहीं है एकांत में रहना पसंद नहीं है यह दिखो इसलिए मैंने ग्राउंड फ्रोर लिया था कि लोग मुझे दिखाई देने चाहिए मैं मतब सीरियस नहीं रह सकती हूं मिरको बस सब लोग दिखने चाहिए घूंते फिरते मैं सबसे बाते करती रहती हूं सबकी हेल्प करने की कोशिस करती हूं बस यही है मेरी लाइफ में जो मुझे अच्छा लगता है और अभी मैं अभील बंद करेंगी तो सब लोग मिर से बाते करने के लिए आ जाएगे क्योंकि मैं सबका खाल चाल पुछती हूं जितने अब यहां बैठेंगी देखो सामने अभी आने वाली है तो सबके बारे में पूछती हूं सबकी तबियत पूछती हूं सबको अच्छी राय देती हूं आंटी को भी के अंटी आप यह खाया करो घूमा करो अपना ध्यान लखो तो गाइस बस यही है मेरा नेचर और बच्चो मुझे अच्छा लगता है सबका हाल चाल पूछना सबको समझाना किसी का दुख है उसके साथ बैठके शेयर करना यही लाइफ है यही काम आना है और कुछ काम नहीं आना है गाइस तो बस गाइस आज की वीडियो इतनी बालकोनी में ज़्यादर वीडियो नहीं बना पाँ हम भी सब लोग देख रहे हैं और काफी लोग अब मुझे आवाज लगा के बलाएंगे तो बस गाइस अभी मैं रखती हूं मैं भी बाहर जा नहीं ज़रा गुमने ओके बाबाई और आप लोग भी जरूर गुमने जाया करो यार कुछ नहीं रखा लाइफ में गुमोंगे तो आपके सरीर के लिए अच्छा है गुमना बहुत जरूरी है गाइस ठीक है गाइस तो ओके बाबाई